नमस्कार दोस्तों, मैं पुनीत कुमार निगम मूसा मेटल से। आज मैं आपको बताऊंगा कि एल्युमिनियम Dross क्या होता है। कई लोगों ने हमें कमेंट करके और फ़ोन करके पूछते हैं कि aluminum Dross क्या होता है, तो मैं उनके लिए video बना रहा हूँ डेडिकेटेड। जिसमें मैं आपको बताऊंगा aluminum Dross किस टाइप के होता है, कितना रिकवरी आता है। तो दोस्तों, जब भी हम एल्युमिनियम स्क्रैप को जब मेल्ट करते हैं, मेल्ट करने के दौरान उस पर से गंदगी ऊपर आती है, प्लस थोड़ा सा कंटेंट एल्युमिनियम का भी आ जाता है कुछ परसेंट। तब उस कंटेंट को जब हम इकट्ठा करते हैं तो हम उसको कहते हैं aluminum Dross। जो आप मेरे सामने video में देख रहे हैं ये पूरा aluminum Dross है। एल्युमिनियम मेल्टिंग के दौरान जो उसके ऊपर गंदगी इकट्ठी होती है तो उस Dross को अलग कर लिया जाता है, क्योंकि वो इम्प्योरिटीज़ होती हैं। लगभग इसके अंदर दोस्तों एल्युमिनियम कंटेंट 10% से लेके करीब करीब 70% तक होती है। ये डिपेंड करता है किस टाइप के स्क्रैप से रिकवर हो रहा है। जनरली सबसे ज़्यादा अच्छी प्योरिटी का एल्युमिनियम, जैसे आप वायर को रिसाइकिल करें तो उसमें से आपको कम निकलेगा Dross, ये उसमें कम Dross निकलता है। और वही आप एल्युमिनियम कैन, दवाई के पत्ते और अलग कबाड़ी के थ्रू इकट्ठा होता है, उसमें डस्ट बहुत रहती है, तो उसमें Dross ज़्यादा निकलता है वो वाले स्क्रैप। तो ये aluminum Dross कहलाता है। और इसके मार्केट रेट भी आप मान के चलिए कि 70 से 100 रुपये के बीच में होता है, इससे ज़्यादा नहीं बिकता है ये। और कई लोग इसमें फ्रॉड भी करते हैं, 20% का माल होता है लेकिन वो 80% कह के चिपका देते हैं। जिनको जानकारी नहीं होता है उनके साथ फ्रॉड हो जाता है। तो इस चीज़ का खास ख्याल रखिए, तो आपके साथ ये कभी भी स्कैम नहीं होगा। और दोस्तों, स्कैम फ्रॉड की बातें मैं आपको इसलिए अलर्ट करता हूँ क्योंकि इसमें स्कैम और फ्रॉड बहुत होता है। इस BUSINESS में ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, बहुत ही कम लोग पढ़े लिखे हैं। ज़्यादातर पढ़े लिखे लोग और जो पुराने लोग हैं वो कभी भी आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि उनको ये लगता है कि इन्फॉर्मेशन शेयर करने से एक उनका कोई कॉम्पिटिटर खड़ा हो रहा है, इसलिए कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करता है रिसाइकलिंग इंडस्ट्री से जुड़ी हुई। और दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि अपने साथ हो तभी आप कुछ सीखें, आप दूसरों को देख के भी सीख सकते हैं। इसलिए मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ ताकि आप सेफली काम कर सकें। ज़्यादातर इसमें पुराने लोग जो हैं वो सब जानते हैं BUSINESS के बारे में, इसलिए इनका उनके साथ नहीं होता है। और जो लोग इसमें नए आते हैं उनका फ़ायदा इसमें उठाया जाता है। जो स्कैम फ्रॉड करने वाले हैं, जो उनका सिर्फ टारगेट होता है कि मुझे महीने का इतने लोग साथ स्कैम करना है, तो वो टारगेट करते हैं। और इस टारगेट में वो लोग फंसते हैं जो नए आते हैं, जो ढूंढते रहते हैं स्क्रैप, ऑनलाइन सर्च करते रहते हैं, उनको फंस जाते हैं। वो इजी टारगेट होते हैं क्योंकि उनको माल चाहिए। और जो फ्रॉड करने वाला होता है वो ये समझ जाता है कि इनको किसी प्रकार से स्क्रैप चाहिए, तो वो आपके साथ स्क्रैप आपको ऑफ़र बेच के आपके साथ स्कैम कर देता है। या आपको माल देता है तो माल में कुछ मिलावट करके दे दिया या फिर परसेंटेज घटा दिया या इस तरह से करके आपके साथ स्कैम कर देगा।
तो इसमें मैंने बहुत सारी video बनाई है, कम से कम पचास के ऊपर video बना चुका हूँ स्कैम फ्रॉड के बारे में, लेकिन फिर भी लोग साथ मेरे को फ़ोन करते हैं कि भाई साहब ये स्कैम हो गया, ये फ्रॉड हो गया। तो हमेशा सोच समझ के ख़रीदना चाहिए, इतना जल्दबाजी नहीं करना चाहिए ख़रीदने में, क्योंकि अगर आप आराम से सोच समझ के ख़रीदेंगे तो आप सही माल ख़रीद पाएंगे सही दाम पे, तभी आपको प्रॉफिट हो। और दोस्तों मैं तो बहुत सारी video डालता हूँ, लेकिन जिस video में मैं बोलता हूँ कि ये मेरे पास माल है, तभी मानना कि ये मेरे पास माल है और तभी मुझे मैसेज करना। जैसे कि ये वाला video मैंने डाला है, ये मेरे पास माल नहीं है, इसलिए मैंने स्टार्टिंग बता दिया कि ये मेरे पास माल नहीं है, नहीं तो उसको देख के कई लोग मुझे फ़ोन करेंगे और बोलेंगे भैया ये माल मेरे को दिलाओ, क्योंकि मैं खुद आयरन कॉपर एल्युमिनियम में डील करता हूँ, Dross में नहीं करता हूँ। धन्यवाद दोस्तों अपना कीमती समय देने के लिए। नमस्कार।